अभी हाल ही में आपने एक फिल्म देखी होगी कांतारा। इस फिल्म का जादू हर जगह छाया था। अगर आपने इस फिल्म को देखा होगा तो इसमें jallikattu का खेल दिखाया गया है और सिर्फ इसी फिल्म में नहीं बल्कि साउथ की मोस्ट फिल्मों में अक्सर ये देखा जाता है कि मेल एक्टर के स्ट्रेंथ दिखाने के लिए jallikattu का खेल दिखाया जाता है। तो क्या है jallikattu का खेल और ये इतना चर्चा का विषय क्यों बना हुआ है, आपको हम इस रिपोर्ट में बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर ले और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। नमस्कार, मैं हूं अंकिता और आप देख रहे हैं Janbhawna Times. दरअसल jallikattu का खेल भारत के केरल राज्य में खेला जाता है और ये केरल के सबसे पुराने खेलों में से एक है और इस खेल को आज भी खेला जाता है। आप जब भी इस खेल को देखेंगे तो आपको खेल दंगल जैसा लगेगा, क्योंकि इसमें दो टीमें होती हैं और हर एक टीम में सात से पंद्रह खिलाड़ी होते हैं। इस खेल में एक टीम के सदस्य को दूसरी टीम के सदस्य डराते हैं, पकड़ते हैं और उन्हें दूसरी टीम के लाइन के बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। इस खेल के लिए एक स्पेशल ग्राउंड होती है जिसे जल्ली कहा जाता है और ये खेल Tamil Nadu में हर साल खेला जाता है। लेकिन इस खेल में जानवरों पर क्रूरता की जाती है, ऐसा पशु प्रेमियों का मानना है। इन्हीं सबको देखते हुए कुछ लोगों ने इस खेल को बैन करने की सरकार से अपील की थी, लेकिन अब supreme court ने खेल jallikattu को सही माना है और इस पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। Tamil Nadu में jallikattu को अनुमति देने वाले राज्य सरकार के कानून को supreme court ने सही ठहराया है और तो और इससे हिस्सा लेने वाले बैलों के साथ क्रूरता का हवाला देते हुए कानून रद्द करने की मांग की गई थी और साथ ही Tamil Nadu के कानून को संसद से पास पशु क्रूरता निरोधक कानून का उल्लंघन बताया गया था। लेकिन अब supreme court ने कहा है कि नए कानून में क्रूरता के पहलू को ध्यान में रखा गया है। यह खेल सदियों से Tamil Nadu की संस्कृति का हिस्सा है, इससे बाधित नहीं किया जा सकता। अगर कोई पशु से क्रूरता करे तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। वेल, अभी की खबरों में सिर्फ इतना ही। और भी ऐसी वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़े रहें Janbhawna Times के साथ। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले। नमस्कार।